नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Teachinfo Smart में। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे रिजनिंग में एनालॉजी के क्वेश्चंस जो कि टाइप फाइव है। मैंने चार टाइप के क्वेश्चन करवा दिया है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लेलिस्ट बनी हुई है वहाँ पर जा कर के आप जितने भी वीडियोस मैंने अपलोड किया है सबको सीरियल वाइज देख लीजिए। एक बार देखिए, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, जितनी बार आपको देखना है उतनी बार देखिए, लेकिन आपको आपका टारगेट दिखना चाहिए कि कौन सा एग्ज़ाम आपको क्रैक करना है। ये आपके माइंडसेट हो जाना चाहिए, आपको ये माइंडसेट हो जाना चाहिए कि मुझे यही एग्ज़ाम क्रैक करना है तो करना है। मान लीजिए अगर आपने अपना गोल सेट कर लिया है और ग्रुप डी का एग्ज़ाम आपको क्रैक करना है तो आपको उसी तरीके से पढ़ना होगा, एग्ज़ाम ओरिएंटेड पढ़ना होगा। सबको देख कर नहीं पढ़ना है कि वो इस तरीके से पढ़ रहा है, वो दूसरे बुक से पढ़ रहा है, ठीक है। आप एक बुक से पढ़िए, एक बुक को आप बार बार सॉल्व करिए, आप उस दूसरे स्टूडेंट से बहुत अच्छे हो जाएंगे जो बहुत तरह की बुक पढ़ रहा है। तो आपको सब जगह भटकना नहीं है, आपको सिर्फ एक जगह पढ़ना है, बस उसको बार बार पढ़ना है। इसी का नाम कंपटीशन है, ठीक है। जो इसको समझ जाता है वो क्रैक कर जाता है, जो नहीं समझ पाता है वो घूमता रहता है। आपको जो टारगेट है वो उसी प्रकार से दिखना चाहिए जिस प्रकार से एक किसान यदि अपने खेत में गेहूं या धान काट रहा होता है तो उस टाइम वो जितनी बार खड़ा होता है और जब उस खेत का गेहूं देखता है या खड़ा हुआ जो भी खेत में उसकी फसल खड़ी है जब उसको देखता है तो उस उसको पता होता है अभी मुझे इतना और काटना है, इतना टाइम मुझे और लग जाएगा इसमें। तो उसी तरीके से जब आप अपना एग्ज़ाम, जिसका भी जो भी एग्ज़ाम हो, चाहे एसएससी हो या आपका जो है एसएससी जीडी हो या यूपीएसआई हो या यूपी लेखपाल हो या rrb हो या जो है रेलवे का ग्रुप डी एग्ज़ाम हो या एनटीपीसी हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, कोई भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपका टारगेट आपको दिखना चाहिए, आपको दिखना चाहिए, तभी आप क्रैक कर पाएंगे, ठीक है। और आपको जैसे कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको अभी जॉब तो मिली नहीं है, बट आपको उस जॉब की तरह ही सोचना है कि आपको जॉब मिल गई है। जब आप एक बार, एक बार सिर्फ एक बार आप सोच के देखिए कितना अच्छा फील करेंगे आप, और बार-बार पढ़ने की भी इच्छा आपको आपकी करेगी। आप अपने आप को सोचिए, मान लीजिए आप एक टीटी बन गए, फिर आपका क्या होगा, कैसे होगा, कैसे काम करेंगे। आप ट्रेन से जा रहे होंगे, दूर दूर तक आपको फ्री में आपको आना जाना होगा, आपकी जो फैमिली है उसकी वैल्यू क्या होगी, है ना। जो भी आपका जो जिस जगह पर रह रहे होंगे या सिटी में रह रहे होंगे, जिस मोहल्ले में रह रहे होंगे, वहाँ पे आपकी क्या रेपुटेशन होगी। तो इस तरीके से जो है मान सम्मान आपका बढ़ेगा। तो इस तरीके से आपको चीज़ों को सोचना है, फिर आप देखिए आपका जो है कैसे इंटरेस्ट बढ़ेगा।
और देखिए कोई भी सब्जेक्ट टफ होता नहीं है, जो भी सब्जेक्ट बनाया गया है वो किसी न किसी इंसान ने ही बनाया हुआ है, तो आपसे बाहर कोई चीज़ नहीं है। बस आप जिसके पीछे पड़ जाओ, एकदम से पड़ जाओ कि वो बिल्कुल आपकी हो हो जाएगी, ठीक है। चाहे वो मैथ हो, चाहे reasoning हो, चाहे वो साइंस हो, कुछ भी हो, कुछ भी टफ नहीं है। बस प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, समझने की ज़रूरत होती है। अपने आप को हंड्रेड परसेंट जो है देना के देना का प्रयास करिए कि आप जो भी पढ़ रहे हो उस सब्जेक्ट को हंड्रेड परसेंट आप दे पाएँ, ठीक है। डेडिकेट रहिए हमेशा किसी चीज़ के बारे में। अगर आप जिस चीज़ के जिस चीज़ के बारे में भी जा रहे हो, जिस रास्ते पर भी जा रहे हो आप, आप उसके लिए एकदम समर्पित हो जाओ, ठीक है। तो आज हम लोग एक बार फिर स्टार्ट करेंगे reasoning के लिए। reasoning की ये जो है बुक है, अभी मैंने चार टाइप करा दिया है, बट उसमें मैंने टाइप लिखा हुआ नहीं है, लेकिन टाइप उसमें चार हैं, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा, बहुत सारी मैंने वीडियोज़ अपलोड कर दिया है और अभी भी मैं अपलोड कर रहा हूँ। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले समय में जो भी वीडियोज़ मैं अपलोड करूँ उसका आपको बेनिफिट मिलता रहे, ठीक है। बहुत ही अच्छे मार्क्स आपको आपके आने वाले हैं, क्योंकि जो रेलवे Rrb जो rrb group D का एग्ज़ाम होगा उसमें reasoning तीस नंबर की आती है। और देखिए अगर आप एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हो और जॉब भी चाहते हैं आप, तो आपको अच्छे मार्क्स लाने होंगे, कम से कम अट्ठाईस नंबर लाने होंगे। मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ आप इसी को देख लीजिए, आपके अट्ठाईस नंबर आने ही हैं, क्योंकि इतने टाइप के क्वेश्चन इसमें मैं करवा रहा हूँ, कोई टाइप बच ही नहीं रहा है, ठीक है। तो आज मैं देखता हूँ कि कौन सा क्वेश्चन करवाना है। पहला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ, एक सौ इकसठ तक मैं करवा चुका हूँ। आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर प्लेलिस्ट बनी हुई है reasoning की, यूथ पब्लिकेशन की, वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आज देखेंगे हम लोग एक सौ बासठ नंबर क्वेश्चन है। इसमें कहा जा रहा है कि पैंतीस का किसी प्रकार से रिलेशन है सेवन के साथ में, तो एक सौ पच्चीस का किसके साथ में होगा। तो अगर आप सेवन का जो है सेवन को अगर मल्टीप्लाई करेंगे फाइव के साथ में, ठीक है, तो आपको थर्टी फाइव मिल जाएगा। यानी कि सात इंटू करेंगे, सात का गुणा करेंगे अगर पाँच में, तो आपको पैंतीस मिलेगा। तो उसी प्रकार ऐसा क्या कर दें, इस जगह पर आपको क्या रख देना है कि जिससे कि इसी तरीके से सीक्वेंस बन जाए, जो संबंध यहाँ है वही हो जाए। तो भाई अगर आप यहाँ पर पच्चीस रख देंगे, इसको एक बार हटा देते हैं, देखिए अगर आप यहाँ पर पच्चीस रख देते हैं तो पच्चीस का मल्टीप्लाई यदि आप इस, ये पच्चीस है, इससे अगर आप पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, अगर आप पच्चीस को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ पच्चीस मिल जाएगा। तो सिंपल से आपको पता होगा कि यहाँ पर क्या होना चाहिए, क्योंकि सात है यहाँ पर, सात को पाँच से मल्टीप्लाई किया तो पैंतीस मिला, तो वैसे ही पच्चीस से जब पाँच को आप मल्टीप्लाई कर देंगे, देखिए मैं बता देता हूँ दोबारा से एक बार, देखिए सेवन जो है आपने फाइव से मल्टीप्लाई किया तो पैंतीस मिला। वैसे ही एक सौ पच्चीस हो रहा है तो आपको पच्चीस को पाँच से गुणा करना पड़ेगा जिससे कि एक सौ पच्चीस मिल जाएगा, ठीक है। तो इस जगह पर यहाँ पर पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। तो इस जगह पर पच्चीस हो जाएगा, ये ध्यान दीजिएगा। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरसठ। देखिए यहाँ पर तीन का संबंध दो सौ तैंतालीस से है तो पाँच का संबंध कौन से अंक से होगा, मतलब कौन से इसमें लिखा हुआ है। यहाँ पर छः सौ पच्चीस, चार सौ पैंसठ और सी नंबर पर इकतीस पच्चीस, चार सौ पच्चीस लिखा हुआ है। डी नंबर पर एन टी पी सी में आया हुआ है Rrb में बारह चार दो हज़ार सोलह शिफ्ट थर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है ये। देखिए अगर आप तीन का जो है पावर फाइव लगा देते हैं तो आपको क्या मिलेगा, तीन सौ सॉरी दो सौ तैंतालीस मिलेगा, ठीक है। और यदि आप सेम चीज़ देखिए ऐसा होता है इन क्वेश्चन में क्या करना होता है, जो एनालॉजी के क्वेश्चन होते हैं जो संबंध इसमें इसमें है वही संबंध यहाँ पर भी आपको देखना होता है, ठीक। तो सेम ऐसे ही कर दीजिए, पाँच है, पाँच की पावर आप फाइव लगा दीजिए, फाइव की पावर फाइव जैसे ही आप लगाएंगे तो आपको मिलेगा इकतीस पच्चीस। तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंसठ। कहा जा रहा है कि नौ का संबंध किसी प्रकार से सत्ताईस से है, तो उसी प्रकार से कौन सा ऐसा जोड़ा है जो कि इनके सेम संबंध दर्शाता हो, ठीक है। तो एक सौ चौंसठ नंबर में होता क्या है कि आपको सबसे पहले यदि आप यदि आप वीडियो को पॉज करते हैं, लगाते हैं, तो ये आपको बहुत ही बेनिफिट देने वाला है, बहुत ही अच्छा आप फील करेंगे और आपका उत्साह बढ़ेगा। मेरी बात को मानिए, आप वीडियो को पॉज करिएगा, पॉज करिएगा, पॉज करिएगा और लगाने का प्रयास करिएगा, ठीक है। जब तक अपने आप खुद से नहीं करेंगे आपको वीडियो देखने से कोई फ़ायदा होने वाला है नहीं। करना ज़रूर पड़ेगा आपको, ज़रूर करिए आप, प्लीज़ मेरे तरफ से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे, आप करिए इसको, क्योंकि मैं वीडियो ज़रूर बना रहा हूँ आपके लिए। तो देखिए इसका आपको हंड्रेड परसेंट कब मिलेगा, जब आप मेरी तरह आप करेंगे तो आपको प्रैक्टिस तो करना ही पड़ेगा, तो प्लीज़ करिएगा। और मैं ऐसा आपसे उम्मीद भी कर सकता हूँ कि आप करेंगे, क्योंकि यदि आप मेरी वीडियोस देख के आप क्रैक करेंगे एग्ज़ाम तो मुझे बहुत अच्छा फील होगा, बहुत अच्छा फील होगा, ठीक है। तो अभी देखते हैं इसमें कैसा संबंध कौन सा है जो कि सही होगा, ठीक। तो अभी देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर, देखिए बहुत ध्यान से, ये जो नाइन है, अगर नाइन को आप जो है तीन का स्क्वायर कर दीजिए तो आपको नाइन मिल जाएगा, ठीक है। और यदि नौ का जो है और यदि तीन का क्यूब कर दिया जाए तो क्या मिलेगा? अगर तीन का क्यूब कर दिया जाता है तो ट्वेंटी सेवन मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तो समझ में आ गया। समझ में ये आया कि जो पहला अंक है वो किसी चीज़ का स्क्वायर है और जो दूसरा अंक है वो किसी चीज़ का क्यूब है। तो सेम ऐसे ही किसी एक जोड़े में ऐसे ही रिलेशन बन रहा होगा, तो फाइंड आउट कर लेते हैं भाई, है ना। अब करना क्या है, यहाँ देखते हैं। देखिए ये तो किसी का स्क्वायर बन नहीं रहा है, फाइव, ये भी, ये किसी का स्क्वायर नहीं बन रहा है। यहाँ पर पहले ये क्यूब आ जा रहा है आठ, ये भी किसी का स्क्वायर नहीं बन रहा है। तो बचा क्या, बचा तो डी है। तो भाई डी का देख लेते हैं। अब जो इक्यासी है वो नाइन का स्क्वायर हो जाता है। अगर नाइन का आप स्क्वायर करेंगे तो इक्यासी आएगा, और इसी के साथ में यदि आप नाइन का क्यूब करेंगे तो सात सौ उनतीस आएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर भी सेम नंबर ही था, ये देखिए यहाँ पर भी सेम नंबर है और यहाँ पर भी सेम नंबर है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंसठ, युग्म चुने जिनकी संख्याएं दिए गए यह युग्म की भांति आपस में संबंधित हों। तो उन्नीस का संबंध जो है वो तीन सौ इकसठ से है, तो इसमें बाकी जो है सेम रिलेशन कौन से शब्द में, जो सॉरी कौन से ऑप्शन में ऐसा है। देखिए आपको पचास तक स्क्वायर याद होना चाहिए और पच्चीस तक क्यूब भी याद होना चाहिए। ठीक है, और याद करने का सिंपल सा तरीका है, अपने आप से ही आप ऐसे आप देखिए, आप जैसे ही स्क्वायर याद करना शुरू करिए तो आप उसमें ढूंढिए, आप उसमें खोजिए कि किस तरीके से मैं इसको करूं तो याद कर सकता हूं, आप कर ले जाएंगे। क्योंकि मैंने याद किया था तो मैंने ऐसे ही किया था। ठीक है, तो आप उसमें आपस में जो भी, जैसे मान लीजिए बारह का बारह से आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो एक सौ चौवालीस आ रहा है। ठीक है, जब बारह से बारह को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो लास्ट में फोर आ रहा है, है ना। तो इस तरीके से अगर कहीं एक सौ चौवालीस लिखा हुआ है तो सबसे पहले आपके माइंड में क्लिक करना चाहिए कि फोर जो है वो कौन कौन से मल्टीप्लिकेशन में आता है, है ना। तो इस तरीके से आप करेंगे तो मैं बता रहा हूँ, सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि ये आप खुद से करेंगे तभी आप कर पाएंगे, है ना। मेरे बताने से शायद ये आपको जो है इतना ज़्यादा समझ में भी नहीं आएगा, तो आप अपने तरफ से खुद स्वयं से चीज़ों को निकालना सीखिए। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या हो रहा है, उन्नीस का जो स्क्वायर है वो तीन सौ इकसठ होता है। ठीक है, तो इसी तरीके से किसी में एक ऐसा ही बन रहा होगा संबंध। बताइए भाई किस में बन रहा है, देखिए आप फाइंड आउट करिए, वीडियो को पॉज करिए, लगाने का प्रयास करिए। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को पॉज किया होगा, लगाने का भी प्रयास किया होगा और आंसर भी आपने सही दिया होगा। और अगर बाई चांस गलत हो भी गया है तो डोंट वरी, मैं हूँ ना, मैं बता रहा हूँ कैसे करना है। देखिए यहाँ पर तेरह का जो स्क्वायर होता है वो एक सौ उनहत्तर होता है, ठीक है, वन सिक्सटी नाइन होता है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ छाछठ। यहाँ पर कहा जा रहा है कि पाँच जो है किसी प्रकार से संबंधित है पैंतीस से, तो ऐसे ही जोड़ा कौन सा और बनेगा जो कि सेम संबंध में हो, ऐसे ही संबंध रखते हों आपस में, ठीक। RRB ntpc सोलह चार दो हज़ार सोलह शिफ्ट थर्ड में ये भी आया हुआ क्वेश्चन है और मैं जितने भी क्वेश्चन आपको कराऊंगा सभी रेलवे में आए हुए क्वेश्चन होंगे, ठीक। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, अगर आप फाइव से सेवन को मल्टीप्लाई करते हैं तो पैंतीस मिलता है। परेशान होने की कोई बात है नहीं, मैं आपको पूरा समझाऊंगा सही से। आप देखिए, देखिए जो अभाज्य संख्या होती है वो फाइव है और फाइव के बाद जो जस्ट बाद यानी कि तुरंत बाद जो अभाज्य संख्या आती है वो सेवन आती है। तो अब तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो यहाँ पर जो संख्या दी हुई है इसके बाद जो अभाज्य संख्या आ, यहाँ पर जो संख्या दी हुई है ये फाइव, इसके बाद जो अभाज्य संख्या आती है उसी से मल्टीप्लाई किया जा रहा है, ठीक है। तो आप देखिए क्या करना है भाई, अगर 11 के बाद में अभाज्य 13 होती है तो क्या 11 और 13 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 55 आएगा? नहीं आएगा, ये आंसर नहीं हो सकता है। सेम ऐसे इसमें भी कर लीजिए, क्या तीन, तीन का पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो 24 नहीं हो सकता है और ये भी नहीं हो सकता है। अब देखिए सात होता है, सात के जो सात के बाद की जो अभाज्य संख्या होती है वो 11 होती है। अगर आप 11 से इसको सात को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 77। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब यहाँ पर कहा जा रहा है पॉइंट सिक्सटीन लिखा हुआ है और किसी प्रकार से संबंधित है ये double zero point double zero one six से। तो भाई वन पॉइंट ज़ीरो टू कौन से ऑप्शन से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पर करना क्या है कि देखिए अब तो यहाँ पर पॉइंट की बात आ गई तो घबराने की कोई ज़रूरत है नहीं, कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर भी आप प्रयास करिए, जितना आप लगाने का प्रयास करेंगे, जितना अपने दिमाग को चलाएंगे उतना ही बढ़ेगा वो, ठीक है। तो उसको जो है संकुचित करने का प्रयास ना करिए, उसको फैलाने का प्रयास करिए, उसको बढ़ाने का प्रयास करिए, ठीक। अभी यहाँ पर लगाइए, अभी करना क्या है, अब आप देख पा रहे होंगे कि ये पॉइंट लिखा हुआ था और पॉइंट जब यहाँ पर लिखा है, इसको अगर आप हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो जो इक्वल में आएगा, भाई यहाँ तो पॉइंट लगा हुआ है, ये आपको पता होगा कि जितना यहाँ पर ज़ीरो लगा हुआ है ऊपर उतना ही पॉइंट करना है आपको। तो अब यहाँ पर दशमलव लगा दीजिए, एक ज़ीरो दो ज़ीरो और ये सिक्सटीन हो गया। अब तो आपको समझ में आ गया होगा कि हो क्या रहा है, हंड्रेड से डिवाइड कर दिया जा रहा है। ठीक, तो सेम इसमें भी कर दीजिए। अगर लिखा हुआ है वन पॉइंट ज़ीरो टू, अगर आप इसको हंड्रेड से डिवाइड करते हैं तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो इसका देख लीजिए आप किस ऑप्शन में ऐसा आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो एक सौ सड़सठ नंबर का ए आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़सठ देखेंगे। ग्यारह का किसी प्रकार से संबंध है बारह सौ दस से, तो वैसे ही कौन सा ऐसा जोड़ा है जो कि सेम संबंध से संबंधित हो। ठीक है, अभी देखिए, अब आपको मैंने अभी बोला था स्क्वायर, स्क्वायर पे बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं स्क्वायर के ऊपर, तो कम से कम आपको पच्चीस तक तो क्यूब याद होना चाहिए और पचास तक स्क्वायर याद होना चाहिए। ठीक, कुछ भी नहीं है, एक बार देखिए, लिखिए, दस बार लिखिए, आप दोनों चीज़ों को दस दस बार लिखिए और तीन दिन इसको रिपीट करना है। जैसे आज आपने कर लिया, आज के तीसरे दिन बाद फिर आपको वैसे ही करना है और उसके बाद में फिर तीन दिन बाद वही करना है, याद हो जाएगा आपको। ठीक है, ठीक, फिर देखते हैं एक सौ अड़सठ नंबर। ठीक, देखिए अब इस क्वेश्चन में हो क्या रहा है कि अभी मैंने आपको बताया कि स्क्वायर आप ज़रूर याद करिए। ठीक, अब देखिए यहाँ पर ये ग्यारह है और ये बारह सौ दस है। ठीक है, हो क्या रहा है देखिए भाई, हो रहा है कि ग्यारह इंटू ग्यारह करेंगे और उसके बाद में ये एक सौ एक सौ इक्कीस आ जाएगा। ठीक है, ये तो स्क्वायर हो गया। उसके बाद में क्या हो रहा है, ये जो ग्यारह है इसी ग्यारह में से, इसी ग्यारह में से एक माइनस कर दिया जा रहा है, एक माइनस कर देंगे तो दस आ जाएगा और इसी दस को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा बारह सौ दस। ठीक, तो ये तो आपको कॉन्सेप्ट पता हो गया कि यहाँ क्या चल रहा है, लॉजिक पता हो गया। अब देखिए मैं बताता हूँ करना क्या है। ठीक, अभी ऐसे भी आप इसको लिख सकते हैं, मैं बता रहा हूँ कैसे लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ग्यारह इंटू ग्यारह हो गया, ग्यारह से एक माइनस करेंगे टेन बचेगा, आंसर आ जाएगा बारह सौ दस। मतलब आंसर क्या आ जाएगा, मैंने अभी लॉजिक बताया, ये लॉजिक बताया मैंने, ठीक, कि किस तरीके से आया। यहाँ पर देखिए इस तरीके से, तो ऐसे ही सेम देख लीजिए अब किस में हो रहा है। ठीक है, तो इसमें तो इसमें देखते हैं, यहाँ पर अगर आप इस वाले में करेंगे, डी में करेंगे तो ये हो जाएगा हाँ ठीक है, तो इसका सात का अगर स्क्वायर करेंगे तो उनचास हो जाएगा और छः से मल्टीप्लाएंगे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो नहीं सकता। यहाँ पर अगर आप करते हैं छः से छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस, और यहाँ पर एक माइनस पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी नहीं हो सकता है। और यहाँ करते हैं नौ इक्यासी हो जाएगा, इक्यासी, और नौ से एक माइनस करेंगे आठ हो जाएगा, आठ एक कम, ये भी नहीं हो सकता है। अब देखिए इसका एक बार देखिए क्या हो रहा है, एट को एट से आप मल्टीप्लाई करेंगे और फिर इंटू करेंगे सेवन से, because मैंने आपको यहाँ बताया है कि यहाँ पर देखिए ग्यारह से एक माइनस हुआ तो आठ से एक माइनस करेंगे तो सात होगा, और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे आप तो आठ अठाई चौंसठ होगा, और चौंसठ का मल्टीप्लाई आप करेंगे सात से तो ये हो जाएगा चार सौ अड़तालीस। तो इसका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, ये भी रेलवे में आया हुआ क्वेश्चन है, RRB ntpc सोलह चार दो हज़ार सोलह। यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग में एरर है, मिस मतलब यहाँ पर मिस हो गया है। ठीक है, गलतियाँ होती हैं, इंसान से ही होती हैं, इंसान ही टाइप करता है इसको, तो ये माइंड मत करिएगा, इसके लिए सॉरी। ठीक है, थोड़ा सा मैनेज करिएगा। यहाँ पर 2016 होगा, 216 लिख गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनहत्तर। एक सौ उनहत्तर में कहा जा रहा है आठ का संबंध छियानबे से है, तो वैसे सात का संबंध कौन से इसमें अंक से होगा। जितने भी यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर ए में छप्पन दिया है, बी ऑप्शन में तिरसठ दिया है, सी में बहत्तर दिया है, डी में चौरासी दिया हुआ है। तो इसको मैंने बताया है, वीडियो को आपको पॉज करना है। सभी वीडियो मैंने जितने भी क्वेश्चन बताया सभी क्वेश्चन पे आपको जैसे ही आप क्वेश्चन पे जाएंगे आपको वीडियो तुरंत पॉज करना है, लगाने का प्रयास खुद से करना है। स्वयं आप करेंगे तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए, बहुत ही अच्छा होगा। ठीक है, अब देखिए हो क्या रहा है, जो आठ है, अगर आठ को आप मल्टीप्लाई करते हैं बारह से तो क्या मिलेगा आपको, नाइन्टी सिक्स मिलेगा। ठीक है, तो वैसे ही सेम आप एक काम करिए, क्या ऐसा ऐसा करने से कोई ऑप्शन मिल रहा है आपको कि बारह से अगर आप यहाँ पर कर दें मल्टीप्लाई तो, तो भाई यहाँ करेंगे तो बारह सत्ते चौरासी हो जाएगा, तो मिल गया आंसर। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है एक सौ सत्तर। यहाँ पर कहा जा रहा है एक का एक से किसी प्रकार से आपस में रिलेशन है, तो वैसे ही पच्चीस से आगे क्या होगा, कौन से ऑप्शन को यहाँ पर रख दिया जाए भाई। ठीक है, ए ऑप्शन है दो सौ पच्चीस, बी एक सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस, सी नंबर, डी नंबर छब्बीस। ठीक, तो यहाँ पर हो क्या रहा है, यहाँ पर ऐसा हो रहा है कि एक है, ये एक है। ठीक, ऐसा नहीं है कि अगर इतने छोटे अंक दे दिए गए हैं तो आप समझिए नहीं इसमें स्क्वायर नहीं हो सकता है, क्यूब नहीं हो सकता, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, और सब लगा देना है। ठीक है, जो समझ में आता है वो सारे लॉजिक लगाइए, कहीं ना कहीं लॉजिक आपका सही सेट हो जाएगा। ठीक, अब देखिए यहाँ पर करना क्या है, एक है, ठीक है, उसके बाद में ये जो है ये वन का स्क्वायर लिखा हुआ है, ठीक, ये वन जो है वो वन का स्क्वायर लिखा हुआ है तो सेम वैसे ही कर दीजिए, ये भाई पच्चीस हो जाएगा। ठीक, और इस जगह पे जो आएगा यहाँ पर, मतलब यहाँ पर, यहाँ पर तो इसका स्क्वायर आएगा क्योंकि इसका स्क्वायर यहाँ पर लिखा हुआ है। भाई वन का स्क्वायर आप करेंगे तो कितना आएगा, वन ही तो आएगा। मतलब इसका स्क्वायर अगर इसका स्क्वायर पहले का वन का करेंगे तो ये वन ही तो आएगा। तो ऐसे पच्चीस का स्क्वायर अगर आप करेंगे तो आपको मिलेगा छः सौ पच्चीस। ठीक, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। ये भी आया हुआ है RRB ntpc अठारह चार दो हज़ार सोलह शिफ्ट सेकंड में आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एक सौ इकहत्तर देखेंगे। बत्तीस का संबंध तेरह से है, तो इसमें ऐसे ही सेम रिलेशन कौन से इस ऑप्शन में होगा। ठीक है, तो एक सौ इकहत्तर में कहा गया है और इसको भी आपको वीडियो को पॉज करके लगाने का प्रयास करना है और लगाना भी है। ठीक है, पूरा हंड्रेड परसेंट दीजिए, आप हंड्रेड परसेंट दीजिए, बहुत ही अच्छा होगा आपके लिए, बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है इस वीडियो से आपको। ठीक, एक सौ इकहत्तर नंबर है। तो इसमें देखिए क्या हो रहा है, इसमें हो रहा है कि ये पहले आपको इनका संबंध निकालना है। तो इसमें करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर चल रहा है, हाँ ठीक है, यहाँ पर अगर आप तीन का स्क्वायर कर दीजिए तो आपको मिलता है नौ। ठीक, यहाँ पर तो नौ मिल गया भाई। उसके बाद में फिर आप दो का स्क्वायर कर दीजिए। ठीक है, यदि आप दो का स्क्वायर कर देते हैं, यदि आप दो का स्क्वायर कर देते हैं तो आपको मिल जाता है चार। क्या मिल जाएगा आपको, मिल जाएगा चार। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए, यदि आप इन दोनों को जोड़ देते हैं तो अब आपको मिल जाता है तेरह। अब आप समझ पा रहे होंगे कि यही चीज़ जो लिखा हुआ है बत्तीस, बत्तीस में से एक तीन लिखा हुआ है और एक दो लिखा हुआ है, इन्हीं दोनों का स्क्वायर कर दिया जा रहा है और उनको दोनों को जोड़ दिया जा रहा है। ठीक, तो सेम ऐसे ही देखिए कौन से ऑप्शन में हो सकता है। भाई यहाँ पर अगर आप करेंगे तो पाँच पच्चीस पच्चीस और एक का स्क्वायर एक तो हो नहीं सकता है। यहाँ करेंगे आप तो आठ अठाई चौंसठ हो जाएगा और तीन त्रिक का नौ हो जाएगा। तीन का जब पहाड़ा अगर पढ़ेंगे आप तो यहाँ पर नौ चार तेरह हो जाएगा, एक और यहाँ सात, ये तो हो नहीं सकता भाई, ये भी निकल गया। ठीक है, उसके बाद में अब देखना है ऑप्शन नंबर सी में। ऑप्शन नंबर सी में देखेंगे तो सात का अगर आप स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर उनचास आ जाएगा और एक का करेंगे तो एक आएगा, तो ये तो पचास, ये भी नहीं हो सकता है। ठीक है, अब हमारे पास जो ऑप्शन बचता है ऑप्शन डी बचता है, चार का करेंगे स्क्वायर तो सोलह होगा और सात का अगर आप अगर आप सात का स्क्वायर करेंगे तो उनचास होगा और इनको दोनों को ऐड करेंगे तो नौ छः पंद्रह के पाँच एक बचेगा और चार और एक पाँच हो जाएगा, पाँच एक छः हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। RRB NTPC अठारह चार दो हज़ार सोलह शिफ्ट फर्स्ट में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बहत्तर देखेंगे, सैंतीस का किसी प्रकार संबंधित है यानी कि संबंध है पैंसठ से, तो इक्यावन का कौन से ऑप्शन से होगा, ठीक। अब यहाँ पर आपको देखना है हो क्या रहा है यहाँ पर एक सौ बहत्तर नंबर में कि जो सैंतीस है, आप देखिए सैंतीस में यदि आप देखिए अल्टरनेट सीरीज़ भी चलती है, सीरीज़ जो है वो अल्टरनेट भी चलती है। आपको जैसे मैं बता रहा हूँ ना, टाइप बता रहा हूँ, इसीलिए टाइप में बता रहा हूँ कि आप टाइप वाइज लगाएंगे तो आपको सब क्लियर हो जाएगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक। आप देखिए यहाँ से अल्टरनेट चल, ये सीरीज अल्टरनेट की सीरीज है और ये यहाँ से होगा। अब देखिए हो क्या रहा है, सैंतीस में यदि आप चौदह प्लस कर दें तो क्या मिलेगा, सात चार ग्यारह एक मिला, ठीक है, और तीन एक चार एक पाँच, इक्यावन मिल गया। समझ में आ गया होगा सीरीज में क्या चल रहा है, है ना। चौदह इसमें जो है वो जोड़ दिया जा रहा है, तो सेम वैसे पैंसठ में भी कर दीजिए, पैंसठ में चौदह आप प्लस कर दीजिए तो यहाँ पर नाइन हो जाएगा और यहाँ पर सेवन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा सेवेंटी नाइन, ठीक। आप सेवेंटी नाइन देख लीजिए कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आंसर। ये भी RRB ntpc पाँच चार दो हज़ार सोलह शिफ्ट फर्स्ट में आया हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों बस आज इतने ही क्वेश्चन थे और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको मैंने जैसे बताया वैसे ही फॉलो करना है, लगाइए, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है, ठीक है। आप मेरे चैनल पर जा कर के देख सकते हैं, मेरा चैनल जो मैंने जितनी भी वीडियो अपने चैनल पर अपलोड किया है रेलवे से संबंधित, स्पीडी बुक मैंने सॉल्व किया है साइंस की, वो भी आप देख सकते हैं। मैथ भी मैं पढ़ा रहा हूँ, जितना समय मिलता हूँ मैं आपको समय पूरा देने का प्रयास करता हूँ। मैथ भी देख सकते हैं, बिल्कुल बेसिक से है, बिल्कुल जड़ से मैंने बताया हुआ है, परसेंटेज और एज अभी, ठीक है। परसेंटेज में बहुत सारे वीडियोज़ मुझे अपलोड करना है, मैं कंटेंट तैयार कर रहा हूँ आपके लिए, ठीक है। बाकी बने रहिए आप मेरे चैनल के साथ में। दोस्तों ज़िंदगी ने मुझे यही सिखाया कि मेहनत करो, रुको मत, और हालात कैसे भी हों क्यों ना हो, किसी के आगे झुको मत।
ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, कोरोना बढ़ रहा है, कोरोना में आपको फिर भी ना झुकना है ना टूटना है, अपनी केयर करना है, अपने परिवार वालों का केयर करना है। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये नहीं समझना है कि एग्ज़ाम नहीं होगा, ठीक है, ये नहीं समझना है। इसको सोच करके अपने आप को कमज़ोर नहीं करना है, रुकना नहीं है, झुकना नहीं है, चलते रहना है और एक दिन गवर्नमेंट जॉब लेना ही लेना है। ठीक है, अपने आप को सफल घोषित करना है, सफल होकर दिखाना है। अपने परिवार को देखिए। और इस समय आईपीएल स्टार्ट हो गया है, आईपीएल में अपना दिमाग मत लगाइए। ये हमारा पर्सनल, पर्सनली आपको ये मैं राय देता हूँ, ऐसा मेरी सलाह है कि आप बिल्कुल अपने उस मा देखिए आईपीएल को देखने के जगह पर अपने उस माता-पिता के चेहरे को देखिए, अपने उन परिवार में भाई-बहन का चेहरा देखिए जो आपके लिए आस लगाए बैठे हैं कि किस दिन मेरा बच्चा सफल होगा, किस दिन मेरा भाई सफल होगा, किस दिन मेरी बहन सफल होगी। तो प्लीज़ आप उनका चेहरा देखिए, आईपीएल देख करके अपना समय ना बर्बाद करिए। बाकी आपका विवेक है, आपकी इच्छा है, आप क्या सोचते हैं, कैसा सोचते हैं, वो आप अपना ही नुकसान करेंगे, अपना ही फ़ायदा करेंगे, उसके ज़िम्मेदार भी आप स्वयं होंगे। तो ये सब चीज़ें आपको सोचना है। तो दोस्तों आज इतना ही। आज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बने रहें मेरे YouTube channel Teachinfo Smart के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।